Subscribe to our channel and press the bell icon.
प्रिय विद्यार्थी मित्रों, कक्षा नौवीं की ये दूसरे भाग की तीसरी कविता है ग्रामदेवता, जिसे डॉक्टर राजकुमार वर्मा ने लिखा है। इसके वाचन और इसके, इसको समझेंगे। सबसे पहले हम डॉक्टर राजकुमार वर्मा का परिचय देखेंगे और फिर इसके बाद में इसका पठन करेंगे। डॉक्टर राजकुमार वर्मा का जन्म 15 सितंबर 1905 को सागर, मध्य प्रदेश में हुआ। उनकी मृत्यु उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में हुई। परिचय: डॉक्टर राजकुमार वर्मा आधुनिक हिंदी साहित्य के सुप्रसिद्ध कवि हैं, एकांकी, नाटककार, लेखक और आलोचक है। प्रमुख कृतियाँ वीर हमीर, चित्तौड़ की चिंता, निशिथ चित्ररेखा आदि काव्य संग्रह, रेशमी टाई, रूप रंग, चार ऐतिहासिक एकाकी आदि एकांकी संग्रह, एकलव्य, उत्तरायण आदि नाटक आपके लिखे हुए हैं। ये कविता रस की अनुभूति कराने वाली, सुंदर अर्थ प्रकट करने वाली कविता है। हृदय के कोमल अनुभूतियों का साकार रूप कविता है। इस कविता में वर्मा जी ने कृषकों को ग्राम देवता बताते हुए उनके परिश्रमी, त्यागी एवं परोपकारी किंतु कठिन जीवन को रेखांकित किया है। चलिए शुरुआत करते हैं। इस कविता को पहले पढ़ते हैं, फिर उसे समझने की कोशिश करते हैं। ग्रामदेवता। अब इस कविता इस <clears throat> कविता की शुरुआत करते हैं, हे ग्रामदेवता। यानी कवित्री कवि कविवर्य कहते हैं, हे ग्रामदेवता नमस्कार, सोने चांदी से नहीं किंतु तुमने मिट्टी से किया प्यार, हे ग्रामदेवता नमस्कार। यानी हे ग्राम ग्रामदेवता अर्थात कृषक किसान को कहते हैं, तुम्हें नमस्कार करता हूँ, तुमने सोने अथवा चांदी से प्यार नहीं किया, बल्कि अपने खेतों की मिट्टी से प्यार किया, यही मिट्टी तुम्हें धन धान्य देती है। ग्रामदेवता तुम्हें मैं नमस्कार करता हूँ। जन कोलाहल से दूर कहीं एकाकी सिमटा सा निवास, जन कोलाहल से दूर कहीं एकाकी सिमटा सा निवास, रवि शशि का उतना नहीं कि जितना प्राणों का होता प्रकाश। जन कोलाहल, जन यानी जनता, कोलाहल यानी शोर, यानी लोगों के शोर गुल से दूर कहीं एकांत में तुम्हारा छोटा सा घर है, उसमें रवि यानी सूरज और शशि यानी चंद्रमा दोनों के प्रकाश से अधिक तुम्हारे प्राणी प्राणों का ही प्रकाश रहता है और तुम्हारी आवश्यकता ही बहुत कम है। श्रम वैभव के बल पर करते, श्रम वैभव के बल पर करते हो जड़ में चेतन का विकास, हो जड़ में चेतन का विकास, दानों दानों से फूट रहे सौ सौ दानों के हरे हास।
<clears throat> हास यानी हंसी। तुम दिन रात परिश्रम करके जड़ धरती में चेतना का विकास करते हो, उस धरती में धान्य उगाकर उसे सजीव बना देते हो। तुम्हारे द्वारा बोए गए एक एक दाने से सैकड़ों दानों की उत्पत्ति होती है। मानो पूरे खेत में हरे दाने, दानों के रूप में हाथ से बिखरा हुआ है। यह है ना पसीने की धारा, ये है ना पसीने की धारा, ये गंगा की है धवल धार, हे ग्राम देवता नमस्कार। धवल <clears throat> धवल के मायने शुभ्र के होते हैं, सफ़ेद के होते हैं। खेतों में परिश्रम करते हुए तुम्हारे शरीर से जो पसीने की धारा बहती है, ये उतनी पवित्र है जितनी कि गंगा नदी की धारा है। अर्थात भारतीय समाज में जैसा महत्व गंगा का है, उतना ही महत्व तुम, महत्वपूर्ण तुम भी हो। हे ग्राम ग्राम देवता, तुम्हें नमस्कार करता हूँ। जो है गतिशील सभी ऋतु में, जो है गतिशील सभी ऋतु में, गर्मी वर्षा हो या की ठंड, जग को देते हो पुरस्कार, देकर अपने अपने को कठिन ठंड, कठिन दंड। जो है गतिशील, गतिशील यानी गतिमान, जिसमें बहुत गति होती है। जो है गतिशील सभी ऋतु में, गर्मी वर्षा हो या की ठंड, जग को देते हो पुरस्कार, देकर अपने को कठिन दंड। कृषक को हर ऋतु में काम करना होता है, चाहे कितनी ही गर्मी हो, वर्षा हो या सर्दी हो। गर्मी की तपती दोपहर में जब अन्य लोगों को छाया और हवादार स्थानों में विश्राम करते हैं, उस समय कृषक खेतों में हल चला रहा होता है। वर्षा के समय भी उसे खेतों में कभी गौड़ाई कभी निराई करना होता है। कड़ाके की सर्दी में वो रात को खुले खेतों में फसल की चौकसी करता है। कृषक स्वयं को मानो इस रूप में दंडित करता है और दुनिया को धन धान्य रूपी पुरस्कार देता है। झोपड़ी झुकाकर तुम अपनी, झोपड़ी झुकाकर तुम अपनी ऊंचे करते हो राजद्वार, हे ग्राम देवता नमस्कार। अब इस इस कविवर कहते हैं कि हे कृषक, ए किसान, तुम्हारी झोपड़ी में अभाव है, अभाव अभाव ही अभाव है, लेकिन तुम दूसरों के द्वार ऊंचे करते हो, अर्थात तुम्हारे द्वारा उगाए गए अन्न के कारण ही सब स्वस्थ रहते हैं, सुचारू रूप से अपना काम करते हैं, जिससे समाज में उचित विकास होता है।
तुम जनगण मन अधिनायक हो, तुम जनगण मन अधिनायक हो, तुम हंसी हंसो की फूले फले देश, तुम हंसो की फूले फले देश, आओ सिंहासन पर बैठो, ये राज्य तुम्हारा है आशीष। कविवर्य कहते हैं कि तुम लोगों के दिलों के स्वामी हो। हे कृषक, तुम हंसो, तुम प्रसन्न रहोगे तो खेतों में भरपूर फसल होगी। जब देश में पर्याप्त अन्न होगा तो देश और देशवासी फलेंगे फूलेंगे। आओ इस सिंहासन पर आसीन हो जाओ, बैठ जाओ, ये तुम्हारा ही राज्य है। उर्वरा भूमि के नए खेत के नए धान्य से सजे वेश, तुम भू पर रहकर भूमि भार धारण करते हो मनुज शेष। कविवर्य कहते हैं कि तुम्हारे खेतों की भूमि सदैव उर्वरा रहे, तुम्हारे खेत सदा नए अन्न से भरे रहे, नए अन्न से भरे रहे। कृषक तुम इसी पृथ्वी पर रहते हो। कृषक यानी कि जो कविवर्य कहते हैं कि उर्वरा यानी उपजाऊ धान्य पैदा करने वाला, तो उनसे कहते हैं कि तुम क्या करते हो, तुम भी अन्य लोगों के समान मानव ही हो, मानव ही हो, मनुष्य शेष हो, परंतु तुम उनके भरण पोषण के लिए अन्न उगाकर उन सभी की का भरण पोषण करते हो। अपनी कविता से आज तुम्हारी विमल आरती लूं उतार, हे ग्राम देवता नमस्कार। अब इसमें कविवर्य कहते हैं, ए किसान, ए कृषक, मैं आज अपनी इस कविता से तुम्हारी विमल आरती उतारना चाहता हूँ। विमल आरती यानी धवल आरती। सारे संसार के समक्ष तुम्हारे काम का महत्व रखना चाहता हूँ। ये हे ग्राम देवता नमस्कार। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।